दोस्तों, क्या आपको पता है कि भारत में एक ऐसा अनोखा होटल है जहाँ एसी तो क्या पंखा भी नहीं है? या फिर क्या आप उस बैंक के बारे में जानते हैं जिसमें मैनेजर से लेकर कैशियर तक सभी बच्चे ही हैं? और क्यों हिमाचल प्रदेश के लोग एक दूसरे को ऐसे पत्थर से मारते हैं? तो ये जानने के लिए बने रहना होगा वीडियो के आखिर तक। तो चलिए शुरू करते हैं नंबर नाइन से। दोस्तों, बात जब भी दुनिया के आलिशान और लग्जरी होटल की होती है तो हमारे जहन में दुबई के बुर्ज खलीफा से लेकर मुंबई के ताज होटल के ख्याल आने लगते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में एक ऐसा आलिशान होटल मौजूद है जहां आपको एसी तो क्या पंखा तक देखने को नहीं मिलेगा? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कर्नाटका के चिकमगलूर में मौजूद शून्यता इको होटल की, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है और जो कि बड़े से बड़े फाइव स्टार होटल को टक्कर देने वाला है। ये होटल पूरी तरह से इको फ्रेंडली तरीके से तैयार किया गया है और इस होटल में इस्तेमाल की गई हर छोटी से छोटी चीज भी इको फ्रेंडली है। फिर चाहे बात रेन वाटर हार्वेस्टिंग की हो, सोलर एनर्जी की या फिर इमारत की बनावट में इस्तेमाल होने वाली नेचुरल ब्रिक्स की। और दोस्तों, इस होटल में सबसे अमेजिंग बात यह है कि आपको इस होटल में एसी और पंखा कुछ भी नहीं मिलेगा, बल्कि इन कमरों को ठंडा रखने के लिए नेचुरल एयर बेंच का इस्तेमाल किया गया है, जो जमीन की ठंडक को पानी के द्वारा कमरे तक पहुंचाते हैं। इसी वजह से चौबीसों घंटे और साल के तीन सौ पैंसठ दिन आपको यहाँ का टेम्परेचर बिना एसी के 18 से 24 डिग्री सेल्सियस के बीच में ही मिलेगा। इसके अलावा इस इको फ्रेंडली होटल में इलेक्ट्रिसिटी की भी भरपूर व्यवस्था है। अब दोस्तों, होटल तो कई है, लेकिन एनवायरनमेंट का ख्याल रखते हुए मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर तरीकों पर ये काफी बेस्ट है और ये होटल वाकई में कमाल है। नंबर एट, दोस्तों वैसे तो बैंक बड़ों के लिए होते हैं, वहां बच्चों का कोई काम नहीं होता है, लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत में एक ऐसा अनोखा बैंक है जहां मैनेजर से लेकर कैशियर तक सभी के सभी बच्चे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये कैसा बैंक है, तो आपको बता दें कि ये बैंक है तेलंगाना के चिलपुर के स्कूल में स्थित स्कूल बैंक ऑफ चिलपुर, जो सिर्फ स्कूल के बच्चों के लिए ही चलाया जा रहा है और यहाँ सिर्फ बच्चे काम करते हैं और उन्हीं का खाता चलता है। लड़कियों के लिए चलाया जा रहा ये बैंक स्कूली घंटों में तीन बार खुलता है, जो बच्चों को फाइनेंशियली एजुकेशन देने के साथ साथ पैसे बचाने और बैंकिंग सिस्टम के सारे तौर तरीकों से रूबरू करवाया जाता है। इस बैंक में स्कूल की लगभग सभी छात्राओं के अकाउंट पूरे आम बैंक की तरह ही एक पासबुक बनाकर दी जाती है, जिसमें उनका स्लिप नंबर होता है और उसी स्लिप के जरिए अपने खाते में वो पैसा जमा कर सकते हैं या फिर उसे निकाल सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, इन छोटे-छोटे बच्चों के पैसे पूरी तरह से यहाँ पर सेफ रहते हैं। इनके लिए उनके द्वारा जमा की गई रकम को नजदीकी पोस्ट ऑफिस में जमा करा दिया जाता है, ताकि जब चाहे वो अपना पैसा निकाल सके। नंबर सेवन, दोस्तों भारत पूरे विश्व में अपनी संस्कृति और परंपराओं के लिए जाना जाता है और यहाँ चंद कोस पर ही भाषाएं और प्रथाएं बदलने लगती है। और हमारी इसी कड़ी में आता है हिमाचल प्रदेश के धामी में होने वाला एक फेस्टिवल। और हमारे यहाँ मनाए जाने वाले दूसरे त्योहारों की तरह इस त्योहार में लोग एक दूसरे को मिठाई नहीं खिलाते हैं और ना ही उनसे गले लगते हैं, बल्कि यहाँ तो गांव वाले एक दूसरे पर पत्थर फेंकते हैं। जी हाँ, आपको यह सुनकर हैरानी तो जरूर हुई होगी, लेकिन ये बिल्कुल सच है। शिमला से कुछ ही किलोमीटर दूर स्थित धामी में हर साल दिवाली के बाद ही स्थानीय लोग दो गुटों में बढ़ जाते हैं और बीच सड़क पर एक दूसरे को पत्थर मारते हैं। माना जाता है कि इस जगह पर सदियों पहले यहाँ की कुलदेवी की बलि दी जाती थी, मगर समय के साथ इसे रोकने के लिए अब ये लोग पत्थर मारकर हल्की फुल्की चोटों से निकले हुए खून से ही अपनी कुलदेवी को खुश करते हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हिमाचल प्रदेश के अलावा उत्तराखंड में भी कुछ ऐसा ही बगवाल नाम का उत्सव मनाया जाता है और वहीं मध्य प्रदेश के गोटमार में भी ऐसा ही त्योहार सुनने में आता है। नंबर सिक्स, दोस्तों क्या कभी आपने ये सोचा है कि जो दृष्टिहीन यानी कि अंधे लोग होते हैं, ये पैसों के नोट को कैसे पहचानते होंगे? अगर नहीं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। दरअसल ज्यादातर भारतीय नोटों को अंधे लोगों के हिसाब से नहीं बनाया गया और जिसकी वजह से उन्हें कुछ भी खरीदते वक्त सामने वाले इंसान पर ही भरोसा करना पड़ता है और जाने अनजाने में उनके साथ काफी फ्रॉड भी हो सकता है। और इन सभी परेशानियों को देखते हुए भारत सरकार ने अपने नए नोटों पर किनारे की तरफ बड़े और रिजर्व तरीके से नोट की राशि को लिखना शुरू कर दिया ताकि अंधे लोगों को भी currency के डिनोमिनेशन का पता चल सके और उस किनारे को छूकर नोटों की पहचान आसानी से की जा सके। और तो और सरकार ने नोटों की सटीक पहचान के लिए मनी जैसी ऐप भी लॉन्च की है और जिसमें स्कैन करने से आप नोट असली है या नकली और वो कितनी डिनोमिनेशन का है ये बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं। नंबर फाइव, आपने भी अपनी जिंदगी में कभी ना कभी ट्रेन का सफर तो किया ही होगा। किसी ने अपनी पसंदीदा सुपरफास्ट ट्रेन में तो कुछ ने एसी पैसेंजर ट्रेन में भी सफर किया होगा और जिसमें बैठकर वो अपनी किस्मत को कोसते होंगे। लेकिन दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी हैंगिंग ट्रेन दिखाने वाले हैं जो रेलवे ट्रैक के ऊपर नहीं बल्कि उसके नीचे लटक कर चलती है। जी हाँ, जर्मनी के वर्टिकल सस्पेंशन पर चलने वाली इस उल्टी ट्रेन के बारे में सुनकर आपको जितना अटपटा लग रहा होगा, इसमें बैठकर सफर करना उतना ही मजेदार है और दुनिया भर से हजारों लाखों लोग यहाँ से इस उल्टे पुल्टे अनोखे सफर का मजा लेने के लिए आते हैं। इससे भी ज्यादा हैरानी की बात यह है कि उल्टा लटक कर चलने वाली ये ट्रेन आज से 120 साल पुरानी है, जिसे शहर के डेवलप होने के बाद जगह की कमी की वजह से हवा के ऊपर ट्रैक बनाकर एक सदी से भी ऊपर समय से चलाया जा रहा है। नंबर फोर, अब आप जरा इस कीड़े पर नजर डालें जो देखने में आपको किसी केंचुए जैसा लग रहा होगा, लेकिन इसके शिकार करने का तरीका इतना डरावना है कि इससे दूरी बनाए रखने में ही आपकी भलाई है। और दोस्तों आपको बता दूं कि इस पेचीदा कीड़े का नाम हैमर हेड वूम है, जो आपके शरीर को सूप बनाकर पी जाता है और ये खतरनाक काम इसके लिए बाएं हाथ का खेल है। दरअसल हैमर हेड वूम अपने शरीर से एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है जिसमें काफी अधिक मात्रा में टेट्रोडोटॉक्सिन नाम का केमिकल पाया जाता है। तो अब ये कितना खतरनाक है वो आप इससे समझ सकते हैं कि ये एक ऐसा केमिकल है जो शरीर से चिपकते ही शरीर को लिक्विड में कन्वर्ट करना शुरू कर देता है और फिर पानी बन चुके टिश्यूज का सूप पी पी कर अपनी भूख को ये मिटाता है। नंबर थ्री, दोस्तों अक्सर आपने नेता या मंत्री को उनके वीआईपी रूम में बैठकर फोन पर गपशप करते हुए देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने किसी मंत्री को बात के लिए 50 फीट ऊपर आसमान में जाते देखा है? वेल, सुनने में ये बेहद अनोखी बातें लगती है, लेकिन ये वारदात मध्य प्रदेश की है, जहां पर मुंगावली विधानसभा के विधायक और सरकार के मंत्री ब्रजेश सिंह यादव को जन समस्या हल करने के लिए 50 फीट ऊंचे झूले पर चढ़ना पड़ा। अब मंत्री को ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि उनके इलाके में मोबाइल नेटवर्क की काफी दिक्कत है और जिसकी वजह से उन्हें फोन पर बात करने के लिए ही इस झूले पर रोजाना दो घंटे बिताने पड़े।
ताकि वो लोगों की परेशानियों को सुनकर उन्हें सुलझा सके। और राज्य के आला अधिकारियों से फोन पर बात करने का नेताजी का ये अंदाज सिर्फ मध्य प्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे भारत में काफी वायरल हुआ और लोग उनकी भर भर कर सराहना भी कर रहे थे। वाकई में नेता हो तो ऐसा। नंबर टू, धरती पर आज भी ऐसी कई रहस्यमयी जगह है जो इंसान के लिए पहेली बनी हुई है और इन पर चाहे कितनी भी खोजें क्यों ना की जाए, विज्ञान को ये अभी भी उलझाए रखती है। और हमारे देश में भी ऐसी कई जगह है जो न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम को चुनौती देने वाली है। और ये जगह है महाराष्ट्र के नाने घाट का उल्टा झरना, जिसका पानी नीचे जाने के बजाय ऊपर को आता है। और ये अजीबोगरीब जगह नाने घाट पुणे में जुन्नर के पास महाराष्ट्र के पश्चिम घाट में स्थित है और मुंबई से लगभग तीन घंटे की दूरी पर मौजूद ये घाट उल्टे झरने यानी कि रिवर्स वाटरफॉल के लिए दुनिया भर में मशहूर है। और इस जगह की सुंदरता मानसून सीजन में देखने लायक होती है। इस वक्त पानी ज्यादा होता है और जब झरने से पानी उड़कर ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है तो ये देखकर बिल्कुल अलग किस्म का अनुभव होता है। एंड फाइनली नंबर वन, दोस्तों ट्रेन के सफर को यात्रा करने का सबसे सुरक्षित और सुगम साधन समझा जाता है, खासतौर पर जब तक आपकी सीट कंफर्म ना हो जाए। और अगर आप एसी ट्रेन में रिजर्वेशन करवा ले तो ऐसा हो ही नहीं सकता। एक रेलवे यात्री के साथ कुछ ऐसा ही हुआ जिसने बीते दिनों लखनऊ से वाराणसी जाने के लिए एक इंटरसिटी एक्सप्रेस के सी वन कोच में सीट बुक करवाई और आईआरसीटीसी ने उसे चौहत्तर पचहत्तर नंबर की सीट अलॉट भी कर दी थी। कहानी दिलचस्प तब हुई जब ट्रेन के अंदर जाने पर उस व्यक्ति ने सी वन कोच का एक कोना छान मारा, लेकिन उसे सीट नंबर चौहत्तर पचहत्तर ढूंढते नहीं मिला। अब आप पूछेंगे कि क्यों, और वो इसलिए क्योंकि कोच में तिहत्तर ही सीटें थी। तो बाद में टीटी साहब ने उस शख्स को आईआरसीटीसी की वेबसाइट का एरर बताया, जिससे कि आए दिन यात्री परेशान होते रहते हैं। हालांकि टीटी ने उस यात्री को दूसरे कोच में सीट मुहैया करवा दी, लेकिन रेल के आला अधिकारी इस समस्या का सॉल्यूशन कब करते हैं ये देखना अभी बाकी है। और दोस्तों अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले ताकि हमारी नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.